नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग कक्षा दसवीं की गणित का अध्याय एक वास्तविक संख्याएँ का आज हम एग्जाम्पल नंबर चार करने वाले, चैप्टर वन का एग्जाम्पल फोर करने वाले। सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉपी निकाल करके बैठ जाओ, पेन निकाल करके बैठ जाओ। देखिए, एक मिठाई विक्रेता के पास एक मिठाई बेचने वाला है। मिठाई बेचने वाले लोग दुकान लगाते हैं ना, तो एक मिठाई विक्रेता है, मतलब एक मिठाई बेचने वाला है, एक मिठाई बेचने वाला एक मिठाई विक्रेता है, एक क्या है, मिठाई विक्रेता है। उस मिठाई विक्रेता के पास 420 काजू की बर्फियाँ है। काजू की जो बर्फी होती, मिठाई होती, काजू की बर्फी कितनी है, 420 है। ठीक, इतना समझ में आया आप लोग को? काजू की बर्फी है 420 और 130 बादाम की बर्फियाँ। बादाम की बर्फियाँ कितनी अच्छी लगती होगी यार, अपन तो गरीब आदमी यार, भैया यार नहीं खाते यार। 420 काजू की बर्फियाँ अपन तो भैया बता से बस खाते यार, अब गरीब आदमी क्या करें भैया, बर्फी नहीं अब, है ना। बर्फी यार मुंह में पानी आ गया, तुम्हारे मुंह में पानी आया कि नहीं आ गया ना? देखो 420 काजू की बर्फियाँ है, 420 बर्फियाँ काय की, काजू की है, और 130 बादाम की बर्फियाँ है। 130 बर्फियाँ काय की है, बादाम की है। अब तुम एक मिठाई विक्रेता हो, तुम्हारे पास एक थाली है और उस थाली में तुमको बर्फी को जमाना है। तुम्हारे पास 420 बर्फी है काय की, काजू की, और बाकी 130 बर्फी काय की है, बादाम की। और उन बर्फी को इस प्रकार से जमाना है कि अपन एक के ऊपर एक के ऊपर एक रख के इस प्रकार से जमाना है कि वो कम से कम जगह घेरे। बर्फी को एक के ऊपर एक के ऊपर एक इस प्रकार से जमाना है कि वो कम से कम जगह घेरे। और सभी जो लाइन बनेगी आपकी, जो लाइन बनेगी बर्फियों की, उन हर एक लाइन में बर्फियों की संख्या बराबर होना चाहिए। दस दस के ढेर लगा दिए, है ना, या फिर ग्यारह ग्यारह के ढेर लगा दिए, मतलब सब में बर्फी की संख्या बराबर होना चाहिए। ऐसा नहीं दस दस के ढेर बचा दिए और लास्ट में एक ढेर बचा उसमें तीन ही बर्फी जा रही है, ऐसा नहीं, सब में बराबर बराबर बर्फी जाना चाहिए। और ये बर्फी कम से कम स्थान घेरना चाहिए। तो बर्फी कम से कम स्थान कब घेरेगी? बर्फी कम से कम स्थान तब घेरेगी जब हर एक लाइन में ज़्यादा से ज़्यादा बर्फी रखेंगे। अगर आप हर एक बर्फी के ढेर में ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब महान से महान, महत्तम, ज़्यादा से ज़्यादा मतलब महत्तम, तो हमको यहाँ पर महत्तम समावर्तक निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा? महत्तम समावर्तक निकालना पड़ेगा। इस प्रकार से लॉजिक लगाते हैं, है ना। तो प्रत्येक ढेरी में बर्फियों की संख्या समान रहे।
और न्यूनतम स्थान घेरे, न्यूनतम स्थान घेरे मतलब हर एक ढेरे में ज़्यादा से ज़्यादा बर्फी मतलब महत्तम निकालना पड़ेगा। तो प्रत्येक ढेरी में कितनी बर्फियाँ रखी जा सकती है? अगर आपको हर एक ढेरी में बर्फियों की संख्या ज्ञात करना है तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ सवाल यहाँ पर यही कह रहा है कि प्रत्येक ढेरी में <coughs> सवाल यहाँ पर यही कह रहा है कि प्रत्येक ढेरी में कितनी बर्फियाँ जा सकती है। तो अगर आपको ये पता लगाना है कि हर एक ढेरी में कितनी बर्फ़ी जा सकती है तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको सिंपल सा महत्तम समावर्तक निकाल के लेके आ जाना है। क्या निकाल लेना है? एक चार सौ बीस का, चार सौ बीस का और एक सौ तीस का महत्तम समावर्तक निकाल लेना है। तो यहाँ पर हम डालेंगे, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे प्रत्येक ढेरी में, प्रत्येक ढेरी में बर्फी, बर्फियों की संख्या ज्ञात करने हेतु हर एक ढेरी में कितनी बर्फी जा सकती है, हर एक ढेरी में कितनी बर्फी जा सकती है, प्रत्येक ढेरी में बर्फियों की संख्या ज्ञात करने हेतु, प्रत्येक ढेरी में बर्फियों की संख्या ज्ञात करने हेतु क्या करना पड़ेगा, हमको निकालना पड़ेगा H C F, H C F ज्ञात करना पड़ेगा किसका, चार सौ बीस, चार सौ बीस और किसका, एक सौ तीस, एक सौ तीस, एक सौ तीस का एच सी एफ हमको यहाँ पर ज्ञात करना पड़ेगा। और यहाँ पर एच सी एफ मतलब होता है महत्तम समावर्तक। महत्तम समावर्तक ज्ञात तो करना है, लेकिन कौन सी विधि से ज्ञात करना है, यूक्लिड विभाजन विधि से ज्ञात करना, जो कि मैंने आपको एग्जाम्पल एक में करवा चुका हूँ। अब यहाँ पर हम लगा देंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। क्या लगा देंगे बच्चों, यहाँ पर हम, यहाँ पर हम लगा देंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, यहाँ पर हम लगा देंगे। तब, तब चूंकि 420 बड़ा है किससे, 130 से, जो बड़ा वाला होता है वो छोटे वाले को तीर मारता है, बड़ा भाई छोटे भाई की कुटाई करता है, है ना, बड़ा है ना, है। 420 जो है वो 130 से बड़ा है, इसीलिए अब हम 420 और 130 में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लगा देंगे। अतः 420 व 130 में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। इसलिए हम 420 और 130 में क्या लगा देंगे, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लगा देंगे। इसके लिए करना कुछ नहीं है, 420 में 130 का भाग दे दो, बड़ा यहाँ पर 420 है तो यहाँ बीच में लिख दो 420 और इसमें भाग देना है यहाँ पर आपको कितने का, 130 का भाग देना है। तेरह का पहाड़ ऐसा पढ़ो कि बयालीस से आगे ना बढ़े, तेरह कम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया, तेरह तिया कितना होता है उनचास, बढ़ गया। तो कितने बार में भाग जाएगा, दो बार में भाग जाएगा, दो बार में। तेरह दूनी कितना हो जाएगा छब्बीस, तेरह दूनी कितना हो गया, तेरह दूनी छब्बीस मतलब एक सौ तीस दूनी हो जाएगा दो सौ साठ, जीरो में जीरो का जीरो, दो में छः नहीं जाते, बारह में छः का छः बचेगा, तीन में से दो का यहाँ पर आपका एक बचेगा। मेरे को भी पढ़ा यार बहुत दिन क्या हो गया, देखो ना, तीन बार में भाग जाएगा बच्चों, कितने बार में भाग जाएगा, तीन बार में। बड़ी बड़ी कोचिंग में छोटी छोटी गलती होती रहती है, सबसे होती है ना। देखो कितने तीन बार, तेरह कम तेरह छब्बीस तीन चार तेरह बारह तेरह पैसा तेरह है ना, तेरह कम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, तीन बार में भाग जाएगा, तेरह तिया उनचालीस और जीरो का हो गया जीरो, जीरो में जीरो का जीरो, बारह में से नौ का यहाँ पर बचा आपका तीन, और यहाँ पर एक उधार दे दी, बारह में से नौ का तीन बचा, तीन में से तीन का यहाँ पर जीरो बचा। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का क्या होती है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का यहाँ पर हम लगा रहे हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का यहाँ पर हमारी होती है भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल धन शेषफल। ये होती है हमारी यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। भाज्य किसको बोलते हैं, जो बीच वाली संख्या होती है उसको भाज्य कहा जाता है। भाज्य है यहाँ पर हमारा 420, भाज्य का मान रख देंगे हम कितना 420 बराबर का बराबर। भाजक का मान कितना है, जिससे भाग देते उसको भाजक बोलते, तो यहाँ पर भाजक का मान 130 है, तो भाजक का मान रख देंगे 130, गुणा का हो गया गुणा। भागफल का मान कितना है, जो आंसर आता है उसको भागफल कहते हैं। भागफल का मान यहाँ पर हमारा तीन है, धन का हो गया धन। शेषफल कितना आया, जो शेष बचता है उसको हम शेषफल बोलते हैं। शेषफल का मान यहाँ पर हमारा तीस है, तो शेषफल का मान रख देंगे यहाँ पर हम तीस। अब आप लोग मुझे यहाँ पर ये बताओ कि क्या शेषफल का मान जीरो आया क्या, क्या शेषफल का मान जीरो के बराबर है क्या? नहीं है। शेषफल का मान जीरो नहीं है ना, शेषफल का मान जीरो के बराबर है क्या? नहीं है। शेषफल जीरो के बराबर नहीं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे चूंकि शेषफल कितना आया यहाँ पर हमारा तीस, शेषफल तीस जो है वो जीरो के बराबर नहीं है। बराबर को क्रॉस कर देना, इस प्रकार से काट देना, तो बराबर नहीं है। शेषफल तीस का मान जीरो के बराबर नहीं है। <coughs> अगर शेषफल का मान जीरो नहीं आया तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें इस भाजक और इस शेषफल में फिर से <coughs> यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लगा देंगे, नहीं है, है ना। तो यहाँ पर हम 130 भाजक 130 और 30 में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लगा देंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 130 बा, इसका भाजक हो गया 130 और शेषफल हो गया 30, 130 बा 30 में यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से 130 और 30 में, 130 और 30 में यूक्लिड विभाजन प्रमेय के यहाँ पर हम लगा देंगे। करना कुछ नहीं है, 130 में हमको 30 का भाग देना है, तो यहाँ पर लिख दिया 130, इसमें हम भाग कितने का देंगे, 30 का भाग देंगे। तीन का पहाड़ से पढ़ो कि तेरह तेरह से आगे नंबर, तीन चौ बारह, तो चार बार में जाएगा। तीन चौ बारह मतलब तीन चौ बारह मतलब तीस चौ जीरो का हो जाएगा यहाँ पर आपका जीरो, एक सौ बीस। जीरो में जीरो का जीरो, तीन में से दो का यहाँ पर बचा आपका एक। तो यहाँ पर हमारा शेषफल कितना बचा, यहाँ पर हमारा दस बचा। अब फिर से हम लगा देंगे यूक्लिड प्रमेय का, क्या होती है, भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल धन शेषफल। भाज्य, भाज्य का मान कितना है, एक सौ तीस है, तो भाज्य का मान रख देंगे यहाँ पर हम एक सौ तीस बराबर का बराबर है। भाजक का मान कितना है, भाजक का मान है यहाँ पर आपका तीस, तो भाजक का मान रख दिए तीस गुणा भागफल का मान कितना है, भागफल का मान यहाँ पर आया हमारा चार, भागफल का मान रख दी चार, धन का हो गया धन। शेषफल का मान कितना है, शेषफल यहाँ पर बचा हमारा दस, शेषफल का मान रख देंगे यहाँ पर हम कितना, दस बस देंगे। शेषफल का मान हम कितना रख देंगे, दस रख देंगे। शेषफल का मान बच्चों यहाँ पर हम दस रख देंगे। तो शेषफल अभी भी जीरो आया क्या, मुझे ये बताइए, क्या शेषफल जीरो आया क्या? क्या बच्चों शेषफल का मान जीरो निकल करके आया क्या? जो हमारा शेषफल यहाँ पर आया है वो जीरो आया क्या? शेषफल यहाँ पर जीरो नहीं है, तो फिर से यहाँ पर लिखना पड़ेगा चूंकि शेषफल जीरो के बराबर नहीं है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे चूंकि दो ऊपर दो आंख और नीचे एक मुंह, चूंकि उसको चूंकि बोलते। तो यहाँ पर हम लिखेंगे चूंकि शेषफल, चूंकि शेषफल जो है वो जीरो के बराबर नहीं है, दस जो है वो जीरो के बराबर नहीं है। तो फिर से लगा देना यूक्लिड प्रमेय का, किसमें, भाजक तीस में और शेषफल दस में नहीं है। तो तीस भाजक तीस और दस में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का फिर से लगा देंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे तीस व दस में यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। चूंकि शेषफल जो है वो जीरो के बराबर नहीं है, इसलिए हम भाजक तीस और भाजक तीस, भाजक तीस और भाजक तीस और भाजक तीस और शेषफल दस में, तीस और दस में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का यहाँ पर हम लगा देंगे। इतना कॉपी में नोट करो पहले, है ना, अब उसके आगे हम करेंगे, और उसके आगे का, है ना, मिटा देता हूँ उसको मैं, उतार लो उसको कॉपी में। किस किस में लगा रहे हैं हम, तीस और दस में हम लगा रहे हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, मतलब कि तीस में दस का भाग देना है। यहाँ पर तीस में दस का भाग देना, दस का पहाड़ से आप तीस से आगे नहीं बढ़े तो दस तिया यहाँ पर जाएगा आपका तीस, जीरो में जीरो का जीरो, तीन में तीन का जीरो, अब शेषफल जीरो आ गया। तो क्या होती है प्रमेयिका? प्रमेयिका होती है हमारी भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल धन शेषफल। भाज्य का मान कितना है यहाँ पर तीस है, भाज्य का मान रख दी तीस, भाज्य बराबर भाजक, भाजक का मान कितना है यहाँ पर आपका दस है, गुणा भागफल का मान कितना है यहाँ पर आपका तीन है, धन शेषफल का मान कितना है यहाँ पर आपका जीरो है। शेषफल जीरो आ गया। तो जब शेषफल जीरो आया उस समय आपका जो भाजक था वही आपका आंसर रहेगा, है ना, है ना, भाई आपका क्या रहेगा, आंसर रहेगा। ठीक, तो आंसर जाएगा आपका दस, मतलब कि दस दस की ढेरिया बनेगी। <coughs> चूंकि शेषफल कितना है, जीरो है, चूंकि शेषफल, चूंकि शेषफल का मान जीरो के बराबर है, अतः, अतः भाजक कितना है यहाँ पर, जब शेषफल जीरो है उस समय भाजक कितना है, जब शेषफल जीरो है उस समय भाजक दस है, अतः भाजक कितना है यहाँ पर हमारा दस, अतः भाजक दस ही, शेषफल जीरो है उस समय भाजक कितना है, दस है, अतः भाजक दस ही, जो भाजक दस ही, भाजक दस ही क्या होगा, दस ही चार सौ बीस और एक सौ तीस का महत्तम समावर्तक होगा। भाजक दस ही चार सौ बीस बा एक सौ तीस का क्या होगा, महत्तम समावर्तक होगा। भाजक तीस दस ही, भाजक दस ही है ना, क्या होगा, इन दोनों का, इसका और इसका क्या होगा, महत्तम समावर्तक होगा। मतलब कि एक ढेरी में कितनी कितनी बर्फी रख सकते हैं, अतः प्रत्येक ढेरी में दस दस बर्फी रखी जा सकती है। यहाँ पर हम लिख देंगे अतः प्रत्येक ढेरी में दस बर्फियाँ रखी जा सकती है। ये हो गया यहाँ पर हमारा क्या आंसर निकल करके आ गया। इसको आप लोग कॉपी में नोट कर लो।